और उन्होंने अपने भाषण में भी ये कहा कि हमारे पास पूरा रोड में अपत्यार है इस समाधान से का समाधान तुरंत हो जाएगा लेकिन इधर हम लोग देख रहे हैं हर दिन कोई न कोई एक्सिडेंट हो रहा है जो सड़कों पे जानवर हैं उससे जान जा रही है हमारा एक साथी जो यहां खड़े हो करके कह रहा है यह सच्चाई है कि पूरे उत्तवरेस में लगातार जो छुटा पशू हैं जानवर हैं उनकी वज़े से जान जा रही है और इधर समाजवादी पार्टी ने विधान सवा में भी सरकार को जगाने की कोशिस की टाइगर से लेपर से जो हमारे जंगल के किनारे वाले जिले हैं उनमें समय समय पर जाने गई हैं जिसमें बिजनौर है, पीली भीत है, लखीमपुर है, आपका सीतापुर है, आगे बहराईश है, सरावस्ती है, बर्रामपुर है इन तमाम जिलों में सुचना हैं जहां पर जानवर आए हैं, जंगलों से निकल करके आए हैं और अटेक किया है जिससे बड़े पेमाने पे लोगों की, किसानों की, गरीबों की जहन लई और इधर जो सुनने को मिला है, और देखने को मिला है कि गीदर की वज़े से पूरे के पूरा जो हमारा छेतर परिशान है लोग भैवीत हैं, डरे हुए हैं हमारे तमाम पतकार साथी भी मौके पे गए हैं, परिवार के सजस्तों से मिले हैं, उनकी बाचीत भी उन्होंने दिखाई है, और सरकार अभी भी गंभीर नहीं हैं, कभी सरकार ड्रोन उलाती है, कभी मुख्यमंती जी गोदी में बच्चे लेकर के ये साबित करने कोशिश कर करती है, और जब मदद भी की गए तो उसमें भेदवा हुआ है, कम से कम सरकार को गरीब के साथ भेदवाब नहीं करना चाहिए, इन्होंने गरीबों के साथ भी भेदवाब किया है, समाजवादी पार्टी की मांग है, कि जिन बच्चों की जान गई हैं, उन परिवार के रशा का इंतजाम होना चाहिए, जानवर जान ले रहे हैं यहां पे तो, और जिनों ने जैसा मैंने पहले कहा, कि जिनों ने जानवर की समस्या को खतम करने के लिए बड़े बड़े वादे किये थे, उन लोगों की जवाब दे ही निश्यत होनी चाहिए, और वादा भी उठने चाहिए, जानवर की समस्या से निपटने के लिए एक STF बनानी चाहिए, और या फिर गीदर की समस्या का समधान के लिए ये भी केस STF को ट्रांसफर कर देना चाहिए, जो लोग देखते ही कहते हैं ठोक दो, कम से कम उस STF को ये नया काम देना चाहिए, कि गीद और नॉड़ा में जमीन आवंटन केस में एडी का एक्शन हुआ है 9000 करोड के जमीन घुटाले में एक्शन हुआ है कंस्ट्रुक्शन कंपानी एसिंडा को मिली है जमीन एडी पर एक साथ कई जगों पर चाफे मारी की गई है जिसमें दिल्ली, नॉडा, मेरट सब शामिल बताय जा रही है तो पोरव आयस मोहिंदर सिंग के समन भी जल्द जारी किया जाएगा इसको लेकर हम आपको बता दे कि किस तरह से कहां कहां से क्या कुछ मिला है रेटार्ड आयस मोहिंदर सिंग के घर से करोडों के हीरे जेवरात मिले है जिसकी तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे है रेड में टीम को साथ करोड का डाइमंड मिला है बरामत्की के एक्स्क्लीूसिव तस्वीरे इस वक्त आप न्यूजटी नुत्तर प्रदेश उत्राखंड पर देख रहे है बरामत्की में एक पाँच करोड का डाइमंड भी शामिल है जो डाइमंड इस वक्त आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे है एक बड़ा हीरा है सुत्रों के मताबिक मायवती सरकार में मोहिंदर सिंग काई प्रमुकपत पर रहे है मोहिंदर सिंग नौइडा, ग्रेटर नौइडा अथॉर्टी के चेर्मेन भी रह चुके है बेस्पी सरकार में मोहिंदर सिंग के कद्दावर आयस माना जाता था मायवती सरकार के दौरान हुए स्मारक होटाले की विजलेंस जाच में भी मोहिंदर सिंग को पूछताज का नोटेस बेजा गया हलाकि तब उनकी ओर से बताया गया कि वो आस्ट्रिलिया में है कमपनी है सिंडा प्रोजेक्ट प्राइवेट लिम्टेट के ग्यारा ठिकानों पर दो दिन तक एडी की छापेमारी चली है इस छापेमारी में एक करोन रुपए नगत बारा करोन रुपए के हीरे साथ करोन रुपए का सोना बरामत हुआ है तो वहीं 6 बैंक लॉकर्स और कुछ आपति जनक दस्तावेज भी बरामत हुए है इसी क्रम में यूपी केडर से रिटायर्ड आईएस मोहिंदर सिंग के चंडिगड आवास पर भी एडी ने छापेमारी की है मोहिंदर सिंग के आवास से 7 करोन रुपए के हीरे बरामत हुए है तो वहीं मेरट में शारदा एक्सपोर्ड के डारेक्टर आदित गुपता के छिकाने पर भी इस मामले में छापेमारी हुई है जहां से 5 करोन रुपए के हीरे बरामत हुए है हाई कोड के आदेश पर E.D. इस पूरे मामले की जाच कर रही है जल्द ही इस कंपनी के डारेक्टर्स और पूर डारेक्टर को भी पूछताच के लिए E.D. तलब कर सकती है ये बताया जा रहा है कि नोईडा में एक आली शान रिहाईशी प्रोजेक्ट के नाम पर खपला किया गया है वसूली गई रकम शेल कंपनीज में डाइवर्ड की गई कैमरमेन उपेंद्रियादों के साथ रिशा मुडितर पाठी निउजेटीन लखनव और अब भदोई से खबर लेते हैं जहां पर एस पे विधायक जाहिद बेग ने सरंडर कर दिया है जाहिद बेग ने कोट में सरंडर किया नाबालिक लड़की के सुसाइट के इसमें सरंडर किया इसने विदायक के खार पर शब मिला था नावालिक का, कल बेटी को पुलिस ने गिरफ़तार किया था और अब इसने खुद यानि कि इस पे विदायक जाहिद शेक ने भी सरेंडर कर दिया है तो जाहिद बेग का सरेंडर हो चुका है, कल बेटी की गिरफ़तारी हुई थी ये पूरा मामला एक नावालिक के शव मिलने से था जो जाहिद बेग के घर पर मिला था जिसमें की बेटे को पहले ही गिरफदार कर लिया गया यानि कल और ये काफे तिनों से जो जाहिद बेध है फराज चल रहे थे लेकिन आप उन्होंने भी सरंडर कर दिया है